हेलो एफ्रिवन दिस इस हंडेड चैलेंज फॉर हंडेड ट्रिक्स एंड तुड़े इस डे नमबर 11 सो मैं आपके लिए ट्रिक नमबर 11 लेके आया हूँ सबसे पहले आपको बासे हैं तो यहां पर आपको पांच स्टेप्स याद रखने हैं The first step is सबसे पहले आपको balance electrons को count करना है समझे कि यहाँ एक example लेते NO दिया गया है तो आपको count करने है balance electron इसके 5 हुए balance electron इसको 6 है तो इसको आपको count करना है Next is Least electronegative atom कौन सा है उन सब में से देखना है NO की बात करें इन दोनों में से least electronegative कौन सा है nitrogen है तो nitrogen जो है उसको आपको central item count करना है तो least electronegative atom को as an central item आपको count करना है और जो atoms बचे हुए हैं उनको उनके surroundings में रखना है Next is सब के बीच में single bond बनाना है जो आपने रखा हुआ surrounding में atoms और central item उसके बीच में single bond बनाने है octate complete करना है उनकी valences complete करनी है through electrons ठीक है और central item का last में आपको octate complete करना है तो this was the trick अब हम लोग देखते हैं कैसे हो सकता है अगर मैं example की बात कुर तो यहाँ पर हम लोग ले रहे है nitrate iron that is NO3- ठीक है अब आपको पता होगे कि nitrogen जो है यह 15th group का है तो outermose orbit में कितने electron होते है इसके 5 और oxygen outermose orbit में 6 electron क्योंकि 16th group है कैसे लिखते है 2, 8 and 5 ठीक है ऐसे 2, 8 and 6 तो यहाँ पर 5 electron हुए इसके 6 electron हुए और आपको यह दिख रहा होगा कि 3 से multiply करना पड़ेगा extra electron इसने receive किया है तो वो एक electron आपको add करना पड़ेगा total हो जाते हैं कितने electron 24 तो हमारा पहला step complete हो गया balance electrons को हमने count कर लिया है next step की बात करते हैं तो क्या था हमको देखना था कि electro negative को है least electro negative उसको central item बनाना है और उनके surrounding में दूसरे items को रखना है या least electro negative है nitrogen और central item उसको हमने बनाया और दूसरे जो oxygen से उनको हमने surrounding में रख दिया है third step क्या था single bond बनाना था सबके बीच में तो हमने third step भी complete कर लिया fourth step में क्या करना था balances complete करनी थी octet rule के हिसाब से 8 electron सबके हिस्से में आना चाहिए वो देखना था हमें अगर मैं oxygen की बात करता हूँ तो यह रहा इसका एक electron 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो इसके octet complete चुटी है ऐसे मैं इसकी बात करता हूँ तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इसका भी complete है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 तो इसके भी octet complete है यहाँ पे center हम नहीं देखने है center का octet है हम surrounding का पहले octet देखेंगे तो वो हमने complete कर लिया है 5th step में आपको क्या करना था center का octet complete करना था अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ देखेगा nitrogen का कितने electron है 2 electron, 2 electron and 2 electron तो totally कितने electron हुए है nitrogen के पास 6 electron है उसको कितने electron चाहिए 2 electron extra चाहिए तो वो क्या करना है आपको 2 oxygen के electron को cut out करके यहाँ पे 2 electron मिलके bond बनेगा वो bond बना देना है यह oxygen के पास कितने electron lone pair बचेंगे 2 lone pair of electrons बच जाएंगे ठीक है तो हमारा structure से ऐसे कुछ दिखेगा ध्यान से दिखेगा nitrogen with double bonded यहाँ पे 4 electrons और यहाँ पे आपको 6 मिलेंगे यहाँ पे 6 मिलेंगे अगर मैं octet की बात करता हूँ तो ध्यान से दिखेगा 6 electron, 7 और 8 that is octet completed यहाँ पे बात करते हैं तो 4 electrons 5, 6, 7 and 8 अगर हम लोग पात करते हैं 1, 2, 3, 4 5, 6 and 7, 8 8 electrons उसके भी complete है आपको bracket में रख देना है क्योंकि माइनस चार्ट था तो हमें माइनस चार्ट लगा देना है 1 and this was the final structure तो ऐसे ही आप किसी भी चीज का final structure बना सकते हूँ Lewis dot method के हिसाब से बस आपको ये चीज 5 steps याद रखने कैसे भी करके structures easily बन जाएंगे and this was the trick stay safe, stay curious I'll see you guys tomorrow and share this trick with everyone Thank you, thank you so much